Hello students, स्वागत है आप सभी का R.T.LECTURES के यूट्यूब एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर। स्टूडेंट्स, आज का Video Lecture है DRT 1st Year के radiological Physics का लेक्चर नंबर 6, जिसके अंदर हम टॉपिक कवर करेंगे inverse square law and luminescence को, और साथ ही जानेंगे हम Luminiscence के डिफरेंट दो टू टाइप है, Fluorescence एंड Phosphorescence, उसके बारे में। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखें और साथ ही यदि आप चैनल पर नए हैं तो अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस Video Lecture को विदाउट टाइम वेस्ट की। तो जानते हैं कि जो Inverse Square Law है वो क्या होता है। देखिए, इनवर्स का मतलब है व्युत्क्रम, स्क्वायर का मतलब है वर्ग, व्युत्क्रम वर्ग का नियम, ठीक है। तो ये क्या होता है, the intensity of EM radiation is inversely proportional to the square of distance from the source is called inverse square law. देखिए, जो पहली बात तो ये जो Inverse Square Law है वो ईएम रेडिएशन के लिए दिया जाता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के लिए। तो इसमें बताया गया है कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की जो इंटेंसिटी होती है ना, तीव्रता, वो इन्वर्सली यानी कि व्युत्क्रम, प्रोपोर्शनल यानी कि समानुपाती होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है, ठीक है। इन्वर्स का मतलब कि व्युत्क्रम और प्रोपोर्शनल का मतलब तो अनुपात, व्युत्क्रमानुपाती होती है square of the distance, distance के स्क्वायर की, फ्रॉम the source, source से, सोर्स से उसकी डिस्टेंस है उस कितनी है, उसके व्युत्क्रम के स्क्वायर के समानुपाती होती है, व्युत्क्रम, व्युत्क्रमानुपाती होती है इसके दूरी के, ठीक है। तो इसको अपन कहते हैं यहाँ पर Inverse Square Law. जैसे कि इसमें हमने यहाँ पर माना है ये पॉइंट सोर्स है, इस पॉइंट सोर्स से आर डिस्टेंस के ऊपर यहाँ पर इसकी जो तीव्रता है, इस जो सोर्स से जो ईएम रेडिएशन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन निकल रही है, तो इस पॉइंट के ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर इसकी तीव्रता किस प्रकार से चेंज होगी डिस्टेंस के साथ, तो इसी को अपन कहते हैं यहाँ पर Inverse Square Law, जो कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस के स्क्वायर के, ठीक है। अब देखते हैं कि इसकी क्या अजम्पशंस होती है, क्या मान्यताएं होती है कि एक Inverse Square Law को हम प्रूव कर सकते हैं उसके अंदर। कहने का मतलब ये है कि क्या अजम्पशंस, अजम्पशन का मतलब है मान्यताएं, कि माना जाता है, ठीक है, मानना, मानना, ठीक है। तो अजम्पशन का मतलब क्या, अजम, एज्यूम करना होता है हमको, हमारे को कि इस ये Inverse Square Law को हम वहाँ पर फिट कर सके। इस Inverse Square Law के लिए हमें कुछ चीज़ें माननी पड़ती है, तभी जाके ये Inverse Square Law वहाँ पर सटीक बैठता है। जैसे कि the source of radiation is point source, radiation का सोर्स है वो बिंदु सोर्स होना चाहिए। The radiation travel in straight line, radiation क्या है, सीधी रेखा में गमन करनी चाहिए। The radiation is emitted equally in all direction, और जो रेडिएशन इमिट हो रही है इस पॉइंट सोर्स से, तो वो सभी डायरेक्शन के अंदर समान रूप से इसका इमिशन होना चाहिए, समान रूप से ये उत्सर्जित होनी चाहिए, ठीक है। और नेक्स्ट है यहाँ पर radiation emitted at constant rate, और यहाँ से जो रेडिएशन इमिट हो रही है उसकी जो दर है इमिट होने की प्रति सेकंड, वो भी यहाँ पर उसकी जो रेट है इमिटेड होने की वो भी यहाँ पर कांस्टेंट यानी कि नियत होनी चाहिए। नेक्स्ट है यहाँ पर no radiation energy loss from the source to the point of measurement. Source से लेके ये सोर्स है जैसे, ठीक है, ये सोर्स ये रहा, यहाँ से लेके यहाँ पॉइंट ऑफ मेजरमेंट है, ठीक है, आर डिस्टेंस के ऊपर, तो यहाँ तक जैसे ये रेडिएशन की यहाँ तक जाएगी तो इसकी जो इंटेंसिटी है, इसकी रेडिएशन की जो एनर्जी है सॉरी, तो उस एनर्जी के अंदर किसी प्रकार का लॉस नहीं होना चाहिए, किसी प्रकार की एनर्जी की कम नहीं होनी चाहिए यहाँ तक आने पर, ठीक है। तो तब तो ये जो Inverse Square Law है यहाँ पर वैलिड होता है, ठीक है। तो ये अज्यूम करना होता है हमें कि एक पॉइंट सोर्स है और उसकी जो रेडिएशन इमिट करने की दर है वो कांस्टेंट है और सभी डायरेक्शंस के अंदर वो इमिट इमिट करता है रेडिएशन को, और एक स्ट्रेट लाइन के अंदर ये रेडिएशन ट्रेवल करती है और यहाँ पर किसी प्रकार का एनर्जी का लॉस नहीं होता है। तो ये जो अजम्पशंस होते हैं हम हमें इनको क्या करना पड़ता है, मानना पड़ता है। ये ये मानना होता है हमें कि ये ऐसा होगा तभी ही जाके यहाँ पर ये रेडिएशन का जो Inverse Square Law है वो वैलिड होगा, ठीक है। आप इस डायग्राम से देख सकते हैं इसको कि जैसे ही हमने आर से are to, to are की मतलब आर डिस्टेंस इंक्रीज कर दी यहाँ पे, ठीक है, तो इसकी जो इंटेंसिटी है वन फोर्थ हो जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर Students Luminiscence की, यानी कि रोशनी। Luminiscence का मतलब निकलता है यहाँ पर रोशनी से कि Luminiscence क्या होता है। तो Luminiscence की बात करें हम तो जब एक वहीन E M radiation fall on certain materials, नहीं कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जिनके ऊपर हम radiation E M radiation electromagnetic radiation डालते हैं, जैसे कि जो फॉस्फोर मटेरियल होते हैं उनके ऊपर, तो वो क्या करते हैं, then they emit visible और यूवी लाइट फोटॉन्स। तो वो क्या करते हैं, दृश्य प्रकाश को या फिर अल्ट्रावायलेट प्रकाश को वे इमिट करते हैं इस रेडिएशन को अवशोषित करके, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी होती है जिन मटेरियल्स की, उन्हें अपन कहते हैं, कहते हैं यहाँ पर Luminiscence, यानी कि रोशनी देना, ठीक है। जो फॉस्फोर मटेरियल होते हैं ऐसे मटेरियल होते हैं जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को अवशोषित कर लेते हैं और बदले में वो इमिट करते हैं विजिबल यानी कि दृश्य प्रकाश को और यूवी लाइट यानी कि अल्ट्रावायलेट प्रकाश को, ठीक है। The E M radiation give energy to the valence electron, after then after then these electrons are jumped into the conduction band. अब देखो होता क्या है यहाँ पर, जैसे ही हम उस पदार्थ को हमने ई एम रेडिएशन दी है यहाँ पे, है ना, तो जो इसके इलेक्ट्रॉन्स थे वो क्या करते हैं, इसके इलेक्ट्रॉन वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड के अंदर वो क्या कर जाती हैं, जंप कर जाते हैं, कूद जाते हैं, यानी कि उसके वैलेंसी बैंड से वो चले जाते हैं उसके कंडक्शन बैंड में। ठीक है, ये वैलेंसी बैंड है इसका, तो वैलेंसी बैंड से उसके कंडक्शन बैंड के अंदर ये चले जाते हैं। तो ये एनर्जी जो ईएम रेडिएशन से पाते हैं उसके कारण जाती हैं। बाद में जब भी ये इलेक्ट्रॉन रिटर्न होते हैं वापस वैलेंसी बैंड के अंदर, तो वहाँ पर जो होल क्रिएट होता है वैलेंसी बैंड के अंदर, जैसे ये निकलते हैं वहाँ से और वापस उस होल को भरने के लिए ये वापस रिटर्न आते हैं, तो ये क्या करती हैं, कुछ Luminiscence सेंटर्स होते हैं उससे होकर गुजरते हैं। ठीक है, तो जब उन Luminiscence सेंटर से होकर ये गुजरते हैं तो कुछ लाइट को ये क्या करते हैं, जो एक्स्ट्रा एनर्जी इन्होंने एब्जॉर्ब की थी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से, उसको ये इमिट करते हैं किसके रूप में, विजिबल लाइट के फ्लैशेस के रूप में, फ्लैश। ठीक है, यानी कि फ्लैश से एक तरह से प्रकाश है, मेरे प्रकाश का फ्लैशेस होते हैं, तो उनको ये क्या करती हैं, इमिट करती हैं उन रेडिएशन को। तो इस फिनोमिना को हम कहते हैं यहाँ पर Luminiscence. ठीक है, तो हम देखते हैं यहाँ पर Luminiscence के कुछ एग्जांपल्स, यानी कौन से मटेरियल्स Luminiscence शो करते हैं। तो इसकी कैटेगरी के अंदर आते हैं हमारे फॉस्फोर मटेरियल्स, जिनको हम फ्लोरोसेंट फॉस्फोर्स भी कह सकते हैं, जैसे कि सोडियम, ये thallium activated sodium iodide, thallium activated sodium iodide, जिसका यूज हम गामा कैमरा के अंदर करते हैं। ठीक है, दूसरा है यहाँ पर गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फेट, जो कि होता है टर्बियम एक्टिवेटेड। ठीक है, टर्बियम एक्टिवेटेड गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फेट, ऑक्सीसल्फाइड, इसका यूज हम करते हैं इंटेंसिफाइंग स्क्रीन होती है उनके अंदर। नेक्स्ट है यहाँ पर सोडियम एक्टिवेटेड सीजियम आयोडाइड। ठीक है, इसका यूज करते हैं हम इमेज इंटेंसिफायर में या फिर फ्लोरोस्कोपी के अंदर, क्योंकि फ्लोरोस्कोपी के अंदर ही इमेज इंटेंसिफायर होता है। तो ये सभी जो है इनका यूज होता है डायग्नोस्टिक रेडियोलॉजी के अंदर Fluorescence का, सॉरी Luminiscence का। ठीक है, तो ये क्या है, सभी के सभी फ्लोरोसेंट मटेरियल है, या फिर कह सकते हैं ल्यूमिनेसेंट मटेरियल या फिर फॉस्फोर मटेरियल है। देखो इसके अंदर ये डायग्राम है एक, यहाँ पे अल्ट्रावायलेट रेडिएशन निकलती है, तो जब भी ये मटेरियल्स होते हैं ईएम रेडिएशन को अवशोषित करके या तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का इमिशन करते हैं जो कि पराबैंगनी विकिरण है, और या फिर विजिबल का ये इमिशन करते हैं जो कि इस प्रकार के दिखती हैं हमें। ठीक है, इसके बाद में हम बात करते हैं Luminiscence के प्रकार के बारे में कि Luminiscence के कितने प्रकार हैं। अब देखो यहाँ पे Luminiscence को हमने जो, जो यहाँ पर इसकी जो लाइट इमिट कर रहा है, जो भी मटेरियल है फ्लोरोसेंट मटेरियल, तो वो लाइट कितने समय के अंदर वो इमिट कर रहा है उसके बेसिस के ऊपर, the basis of time of light emission, light के इमिशन के टाइम के ऊपर Luminiscence को हम दो भागों में बांटते हैं। एक है Fluorescence और सेकंड है Phosphorescence. तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर Fluorescence की। तो क्या होता है Fluorescence? देखिए, in the luminescence process the emission of light is instantaneously within ten power minus eight second या फिर less than ten power minus eight second is called fluorescence. Luminescence process के अंदर यदि जो लाइट इमिट होती है वो दस की पावर माइनस एट सेकेंड के अंदर अंदर ही या फिर इससे कम समय के अंदर ही यदि वो लाइट का इमिशन होता है वहाँ पर, तो इस फिनोमिना को हम कहेंगे यहाँ पर Fluorescence. ठीक है, यानी इसके Fluorescence के अंदर जो टाइम होता है वो बहुत कम लगता है, दस की पावर माइनस आठ सेकेंड से भी कम का टाइम लगता है। ठीक है, इसके लिए भी वही एग्जाम्पल्स है इसके, जैसे कि जो Luminiscence शो करती हैं वो ही फ्लोरिसेंट शो करते हैं। ठीक है, तो Fluorescence, फ्लोरोसेंट मटेरियल जैसे हमने अभी देखा था, जैसे थैलियम एक्टिवेटेड सोडियम आयोडाइड है, टर्बियम एक्टिवेटेड गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फाइड है और सोडियम एक्टिवेटेड सीजियम आयोडाइड है। तो ये इसके एग्जाम्पल्स है जो कि हम डायग्नोस्टिक रेडियोलॉजी के अंदर इनका यूज करते हैं। थैलियम एक्टिवेटेड सोडियम आयोडाइड का यूज हम गामा कैमरा में करते हैं। टर्बियम एक्टिवेटेड गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फाइड का यूज हम इंटेंसिफाइंग स्क्रीन को बनाने में करते हैं और सोडियम एक्टिवेटेड सीजियम आयोडाइड का यूज हम इमेज इंटेंसिफायर यानी फ्लोरोस्कोपी के अंदर करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं Phosphorescence की। ये Phosphorescence क्या है? देखिए, जो Luminiscence प्रोसेस है उसके अंदर यदि लाइट का इमिशन डिले होता है, कुछ समय बाद होता है, यानी कि दस की पावर माइनस आठ सेकंड के बाद होता है या इससे अधिक टाइम बाद होता है, तो उस फिनोमिना को हम कहते हैं यहाँ पर Phosphorescence. अब देखिए, इसी को हम आफ्टर ग्लो भी कहते हैं क्योंकि ये कुछ टाइम के बाद में ये क्या है, चमकता है, तो इसलिए इसको आफ्टर ग्लो भी कहते हैं या फिर इसको डिलेड इमिशन भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो लाइट का इमिशन होता है कुछ समय बाद होता है, डिले टाइम, डिले होता है मतलब, तो इसलिए यहाँ पर इसको डिलेड इमिशन या फिर आफ्टर ग्लो इमिशन के नाम से भी जानते हैं। और ये एक रैंडम प्रोसेस होता है, ये कभी कभार ही होता है, कोई कोई भी फ्लोरेसेंट मटेरियल है उसके अंदर, कोई भी Luminiscence जो शो कर रहा है उस मटेरियल के अंदर, तो सबसे ज़्यादा जो Luminiscence मटेरियल के अंदर शो होता है वो होता है Fluorescence. Phosphorescence तो बहुत कम होता है उस मटेरियल के अंदर। Phosphorescence एक रैंडम प्रोसेस होता है, इसलिए बहुत कम होता है, इसलिए वो एक रैंडम प्रोसेस है। तो ये Fluorescence है ना, Phosphorescence है ना, यदि हमने जैसे कि इमेज इंटेंसीफायर के अंदर हमने कौन सा मटेरियल यूज किया था, ये वाला गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फाइड। यदि गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फाइड हम यूज कर रहे हैं वहाँ पर, तो उसके अंदर जो मैक्सिमम होगा 99%, वो तो क्या होगा Fluorescence, और उसके अंदर एक परसेंट से भी कम या फिर एक परसेंट उसके अंदर होगा Phosphorescence, एक या दो परसेंट। तो एक या दो परसेंट Phosphorescence होगा तो वो मतलब लाइट का एमिशन थोड़ी देर बाद होगा, तो वो फिल्म फोग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी फिल्म, फिल्म को क्या धुंधली करेगा हमारी स्क्रीन फिल्म radiography के अंदर। ठीक है, तो इसलिए इसका डिसएडवांटेज होता है स्क्रीन फिल्म radiography के अंदर।
देखिए अब यहाँ पर जैसे ही हमने इसको एनर्जी दी ग्राउंड स्टेट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स थे उनको, तो वो क्या करते हैं, एक्साइटेशन स्टेज के अंदर चले जाते हैं। डिपेंड करता है किस स्टेज के अंदर जाते हैं, एस वन में जाते हैं या फिर एस टू में जाते हैं। तो जैसे ही ये एस वन या एस टू से नीचे की तरफ आते हैं तो ये लाइट का इमिशन करते हैं। यदि ये लाइट का emission ten power minus eight second के अंदर करते हैं तो उसे अपन कहते हैं यहाँ पर Fluorescence. यदि ten power minus eight second से अधिक का समय लेते हैं तो तब उसे कहते हैं Phosphorescence. वो क्यों लेते हैं, इसके अंदर टाइम क्यों क्यों लगता है, जो कुछ फोटॉन्स होते हैं उनकी एनर्जी कम होती है तो वो एनर्जी पाते हैं, इंटर सिस्टम क्रॉसिंग होता है उससे एनर्जी पाते हैं इंटरनल सिस्टम से, ठीक है, और उसके बाद में ये वापस नीचे की तरफ आते हैं तो कुछ लाइट का इमिशन करते हैं, तो इस प्रोसेस को अपन कहते हैं Phosphorescence. तो इसके अंदर जो टाइम लगता है ten power minus eight second से अधिक का टाइम लगता है इसके अंदर, और इसके अंदर ten power minus eight second से कम का या इसके बराबर टाइम लगता है Phosphorescence के अंदर। तो स्टूडेंट्स इस प्रकार से ये Phosphorescence एंड Fluorescence होता है और हमने Inverse Square Law देखा है। तो आज के इस Video Lecture को यहीं पे हम कंप्लीट करते हैं। तो स्टूडेंट्स कैसी लगी आपको Video Lecture कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे ज़रूर शेयर करें। आज के लिए इतना ही कवर करेंगे। जो नेक्स्ट Video Lecture पढ़ेंगे अपन वो इसका रहेगा अपना जो conductor, semi conductor and insulator है उनके ऊपर। तो आज के लिए इतना ही, मुलाकात होगी आपसे न्यू नेक्स्ट Video Lecture के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय।